Hello parents and welcome back to my channel Mom's Care with INDU. आज हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, जो है बेबी का colic. बेबी के जन्म के बाद उसका रोना ही उसका लैंग्वेज होता है। बेबी अपने रोने के माध्यम से हमें बताते हैं कि उसे क्या चाहिए, क्या नहीं चाहिए, क्या उसे कोई प्रॉब्लम हो रहा है, और हम उस हिसाब से बेबी को कंफर्ट देने की कोशिश करते हैं। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि बेबी घंटों तक रोए जाता है और हम उसे चाहे कितना भी कंफर्ट देने की कोशिश करें, वो बिल्कुल भी शांत नहीं होता है, वो रोए जाता है और हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं उसकी रोने की वजह से। और ऐसा न्यूबॉर्न बेबी के साथ फर्स्ट थ्री और फोर मंथ बहुत ही कॉमन होता है। तो बेबी का इस तरह से घंटों तक रोना, आप उसे कितना भी कोशिश कर रहे हो कंफर्ट देने की, वो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं फील कर रहा है, वो रोए जा रहा है और उसको आप चाहे कितना भी शांत करने की कोशिश करो, वो शांत बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। तो इसकी एक बड़ी वजह colic pain हो सकता है। हो सकता है कि बेबी को colic pain हो रहा है और इस वजह से बेबी रोए जा रहा है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है कि आपका बेबी घंटों तक रोए जा रहा है और आप उसे चाहे कितना भी कोशिश कर रहे हो शांत करने की, वो बिल्कुल भी चुप नहीं हो रहा है, शांत नहीं हो रहा है, तो ये वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखो, आपको बहुत कुछ जानकारी मिलने वाला है और बहुत हेल्प मिलने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि colic pain आखिर होता क्या है। जब एक हेल्दी बेबी घंटों तक कंटिन्यू दो तीन घंटे तक रोए जा रहा है और ऐसा रेगुलरली हफ्ते में दो या तीन दिन हो रहा है और एक ही टाइम पे वो रोए जा रहा है, तो मतलब इसकी वजह colic pain हो सकता है। शायद वो colic pain की वजह से ऐसे कंटिन्यू रोए जा रहा है। यूजुअली बेबी के जन्म के दो हफ्ते के बाद ये colic pain शुरू होता है और बेबी का धीरे-धीरे जैसे एज बढ़ता है, जब बेबी तीन या चार महीने का हो जाता है तब ये colic pain बिल्कुल ठीक हो जाता है। तो जैसे जैसे बेबी बड़ा होता जाएगा, तीन या चार महीने का हो जाएगा, तब बेबी का colic pain बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और ये बिल्कुल कॉमन बात है, बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की हमें ज़रूरत नहीं है। ऐसे बहुत नॉर्मल होता है colic pain और ऐसा बहुत कॉमन होता है। ऐसा काफ़ी बच्चे में ऐसा देखा जाता है कि हफ्ते में दो या तीन दिन वो ऐसे कंटिन्यू रोते रहते हैं because of colic pain. और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो बेबीज़ ब्रेस्ट फीड करते हैं सिर्फ उन्हें ही colic pain हो, या जो बेबीज़ फार्मूला मिल्क पीते हैं उन्हें सिर्फ colic हो। मतलब जो बेबीज़ ब्रेस्ट फीड करते हैं उन्हें भी colic हो सकता है, जो बेबी फार्मूला फीड करते हैं उन्हें भी colic हो सकता है। Colic pain breast feeding baby और फार्मूला फीडिंग बेबी दोनों में ही देखा जाता है और ये बिल्कुल नॉर्मल है और बिल्कुल कॉमन चीज़ है।
तो चलिए अब हम ये जान लेते हैं कि आपको कैसे पता चलेगा कि बेबी क्यों रो रहा है। मतलब baby colic की वजह से रो रहा है या फिर यूं ही रो रहा है, कोई प्रॉब्लम हो रहा है इस वजह से रो रहा है, ये आपको कैसे पता चलेगा? मतलब what is the difference between colicky crying और नॉर्मल क्राइंग। जब बेबी रोए जा रहा है, यूजुअली बेबी कब रोते हैं? जब उसे भूख लगती है या फिर वो टायर्ड हो, उसे नींद आ रही है या फिर उसका डायपर गीला हो गया है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम हो तो बेबी रोता है। और तब अगर बेबी रोए जाता है तो आप उसे कडल करो, उसे प्यार करोगे, उसे फीड कराओगे, उसके साथ बातें करोगे, उसे अगर लेके घूमोगे तो वो अपने आप चुप हो जाएगा और वो आपके साथ बातें करेगा, आपके साथ कम्युनिकेट करने की कोशिश करेगा और वो शांत हो जाएगा। लेकिन अगर baby colic की वजह से रो रहा है तो आप चाहे उसे कितना भी प्यार कर लो, कितना भी बातें कर लो, आप उसे फीड कराने की कोशिश करो, वो कुछ भी नहीं करेगा, वो कंटिन्यू रोए जाएगा। वो दो तीन घंटे तक कंटिन्यू रोए जाता है। आप चाहे उसे कितना भी कंफर्ट देने की कोशिश करो, वो रिस्पॉन्ड ही नहीं करेगा। मतलब कॉलिकी क्राइंग और नॉर्मल क्राइंग में एक बहुत ही बड़ा जो डिफरेंस है वो ये है कि नॉर्मल क्राइंग में आप उसे अगर प्यार करोगे, फीड करवाओगे तो वो रिस्पॉन्ड करेगा, लेकिन कॉलिकी क्राइंग में जब बेबी को colic pain होता है और colic pain की वजह से बेबी अगर रोता है तो आप चाहे उसे कितना भी कंफर्ट देने की कोशिश करो, वो कोई रिस्पॉन्ड ही नहीं करेगा, वो कंटिन्यू रोए जाएगा। तो मतलब बेबी को colic pain हुआ है और baby colic की वजह से रो रहा है। तो इस तरह से आपको पता चल जाएगा कि बेबी नॉर्मल कोई चीज़ की वजह से रो रहा है या फिर उसे colic pain हो रहा है इसलिए वो रो रहा है। मुझे पता है क्योंकि अ, मेरे बेबी को ऐसा प्रॉब्लम होता था, हफ्ते में दो या तीन दिन वो रोती रहती थी, खास करके रात को वो कंटिन्यू रोती रहती थी और मैं बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाती थी और मुझे बहुत चिंता होने लगती थी और खुद के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा भी आता था कि मैं क्या करूँ जिससे कि वो चुप हो जाए या क्या प्रॉब्लम हो रही है जिस वजह से वो रोए जा रही है। तो ये बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग होता है, अपने ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि आप कुछ कर नहीं पा रहे हो अपने बेबी के लिए। लेकिन ये बहुत ही नॉर्मल नॉर्मल चीज़ है और बहुत ही कॉमन चीज़ है, तो इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हम मॉम्स हैं, हम पेरेंट्स हैं, तो हमें टेंशन तो आ ही जाता है। तो जब मैंने ये डॉक्टर को बताया था, उसकी पीडियाट्रिशियन को, तो डॉक्टर ने मुझे बताया कि मम्मा इवनिंग colic की वजह से रोती रहती है, मतलब वो खास करके रात को ऐसा रोती रहती थी। मैं उसको चाहे कितना भी चुप कराने की कोशिश करो वो चुप नहीं होती थी, शांत कराने की कोशिश करो वो कोई बात ही नहीं सुनती थी, रिस्पॉन्ड ही नहीं करती थी, वो रोए जाती थी, कंटिन्यू दो या तीन घंटे तक रोती रहती थी, खास करके रात को।
तो मेरे डॉक्टर ने मुझे बोला था कि वो इवनिंग colic की वजह से रो रही है। तो अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है तो एक बार आप अपने डॉक्टर से ज़रूर बात कर लो। हो सकता है कि शायद आपके बेबी भी colic pain की वजह से रो रहा है। तो ये बिल्कुल नॉर्मल है। ज़्यादातर बेबीज़ में ये देखा गया है कि जन्म के दो हफ्ते के बाद से ही बेबी को colic pain शुरू होता है और धीरे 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 ये colic pain अपने आप ठीक हो जाता है। बस आप क्या कर सकते हो, कुछ कंफर्ट देने की कोशिश कर सकते हो बेबी को, ताकि बेबी थोड़ी देर के लिए शांत हो जाए और अपने डॉक्टर से इस बारे में आप बात कर सकते हो। तो एक कॉलिकी बेबी का फर्स्ट सिम्टम तो मैंने आपको पहले ही बताया है कि बेबी कंटिन्यू रोए जाएगा, कंटिन्यू रोए जाएगा और हफ्ते में दो या तीन दिन ऐसा होगा कि बेबी रोए जा रहा है और एक ही टाइम पे ऐसा देखा जाता है कि बेबी रोए जा रहा है, रोए जा रहा है, घंटों तक, दो तीन घंटे तक रोए जा रहा है हफ्ते में दो या तीन दिन और एक ही टाइम पे रोए जा रहा है। और आप चाहे कितना भी उसे कंफर्ट देने की कोशिश करो, कितना भी उसे शांत करने की कोशिश करो, वो शांत बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। तो मतलब शायद बेबी को colic pain हो रहा है और ये एक बहुत ही बड़ी साइन है colic pain का। सेकंड जो सिम्टम एक कॉलिकी बेबी में देखा जाता है वो है कि बेबी चीख चीख के रोते हैं। मतलब बेबी ऐसे रोते हैं ना, ऐसे चीख के सांस बंद कर लेते हैं फिर रोते रहते हैं, ऐसे चीखते हैं और सांस बंद करके रोते रहते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग होता है और बहुत ही ज़्यादा टेंशन हो जाता है। मेरी बेटी को ऐसा होता था कि वो ऐसे ही रोती थी, बहुत ज़्यादा चीख रही थी और सांस बंद करके रोती रहती थी और फिर से चीखती थी, तो मैं बहुत ही ज़्यादा टेंशन में आ जाती थी कि क्या हो गया है मेरी बेटी को। तो ये बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग है और बहुत ही ज़्यादा टेंशन हो जाता है इससे, लेकिन ये भी नॉर्मल है। अगर बेबी को colic pain होता है तो बेबी ऐसे चीख चीख के रोते रहते हैं। एक कॉलिकी बेबी का थर्ड जो सिम्टम है वो हो सकता है कि बेबी जब रो रहा है तब वो अपने लेग को अपनी टमी के साथ बेंड करता है और फिर छोड़ देता है, फिर ऐसे बेंड करता है और फिर छोड़ देता है। तो हो सकता है कि ऐसा करने से बेबी को थोड़ा सा रिलीफ मिलता होगा colic pain से। तो ये भी एक साइन होता है कॉलिकी बेबी का कि वो अपने पैर को बार बार अपने पेट के साथ बेंड करते हैं और फिर छोड़ते हैं और फिर रोते रहते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी साइन है colic pain का। कॉलिकी बेबी का एक और सिम्टम है गैस पास करना। अगर बेबी को colic pain हो रहा है और वो colic की वजह से रो रहा है तो बेबी गैस पास कर सकता है, क्योंकि बेबी जब रोते हैं तब एयर स्वालो कर लेता है और इस वजह से बेबी गैस पास कर सकता है और इससे आपको पता चल जाएगा कि बेबी को शायद colic pain हो रहा है और जिस वजह से बेबी रोए जा रहा है। कॉलिकी बेबी का नेक्स्ट जो सिम्टम है वो ये है कि बेबीज जब रोते हैं तब वो अपने बैक को ऐसे अर्च कर लेते हैं और फिर रोते हैं। बार बार ऐसे अपने बैक को अर्च कर लेंगे और रोएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि बेबी को शायद colic pain हो रहा है। अगर बेबी मुट्ठी बंद करके ऐसे रोए जा रहा है तो शायद उसे colic pain हो रहा है, मतलब शायद उसे colic pain हो रहा है और इस वजह से बेबी ऐसे मुट्ठी बंद करके रोए जा रहा है, तो ये भी एक सिम्टम हो सकता है बेबी की colic का।
एंड लास्ट, अगर बेबी घंटों तक रोए जाएगा और ऐसे रोता ही रहेगा तो ऑफ कोर्स उसका फेस जो है वो रेड हो जाएगा। तो अगर बेबी ऐसे घंटों तक रोए जा रहा है और उसका फेस रेड हो गया है तो शायद बेबी को colic pain हो रहा है और इस वजह से बेबी रो रहा है। तो ये भी एक साइन हो सकता है colic का कि बेबी का फेस जो है वो रोते रोते लाल हो जाए, और ये बिल्कुल ऑफ कोर्स लाल होगा ही अगर बेबी रोए जाएगा कंटिन्यू तो। तो ये कुछ साइंस है, कुछ symptoms है जिन्हें देख के आपको पता चल जाएगा कि आपका baby colic की वजह से रो रहा है या कुछ और वजह से रो रहा है। colic बहुत ही कॉमन चीज़ है, बहुत ही नॉर्मल चीज़ है। ज़्यादातर Newborn Babies में colic pain देखा गया है। बेबीज़ जब जन्म लेते हैं उसके बाद बेबीज़ को ये colic pain होना बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। मुझे पता है मेरी मम्मा को ये ऐसा होता था, रात को स्पेशली मेरी बेटी के साथ ऐसा होता था कि वो घंटों तक रोए जाती थी और मैं बहुत परेशान हो जाती थी। तो ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, बहुत कॉमन चीज़ है, हमें बहुत ज़्यादा वरी करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन फिर भी हम पेरेंट्स बेबीज़ को ऐसे रोते हुए नहीं देख सकते हैं। हम चाहते हैं कि बेबी को कंफर्ट दे। और वैसे भी colic के कुछ रीज़न होते हैं, कुछ symptoms होते हैं और कुछ रेमेडीज़ भी होते हैं, और ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ धीरे-धीरे शेयर करूंगी, क्योंकि एक ही वीडियो में एक साथ ये सब कुछ अगर मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जाऊंगी तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और आप लोग शायद बोर हो जाओगे। तो वो सारे जो रेमेडीज़ है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। colic pain की क्या-क्या वजह हो सकती है वो भी हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, क्योंकि अगर हम लोग किसी चीज़ का वजह जान लेंगे तो सल्यूशन निकालना उतना ही आसान हो जाएगा। तो इसलिए colic का वजह क्या है ये भी जान लेना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, और ये भी मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी नेक्स्ट आने वाले वीडियोज़ में। तो प्लीज़ मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो इस वीडियो के नीचे जो लाल SUBSCRIBE बटन है उसे क्लिक कीजिए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस आप देख सको। और SUBSCRIBE बटन के पास जो बेल आइकन है उसे ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा ताकि मैं जब भी आप लोगों के लिए कोई नया वीडियो लाऊं या नेक्स्ट वीडियो लाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो प्लीज़ पहले SUBSCRIBE कर लीजिए, उसके बाद जो बेल आइकन है उसे क्लिक कर लीजिए और इस वीडियो को सबके साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching.
आओ ना, आओ ना, आओ ना। Two, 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 two.